Hello everyone, welcome back to my YouTube channel VIP topper classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे हमारे देश के संविधान के मूल कर्तव्य। ये अनुच्छेद इक्यावन का में दिए गए हैं और संविधान के भाग चार ए में इनका वर्णन है। ठीक है, ये जब हमारे देश का संविधान बना तो इन्हें नहीं जोड़ा गया था। इसे बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा सन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया है। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं कि हमारे मूल कर्तव्य क्या हैं। जब भी आप एम पी पी एस सी जैसी बड़ी परीक्षाओं, M P P S C, U P S C, इन परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो यह क्वेश्चन लिखने को पूछा जाता है। किंतु यदि आप उन परीक्षाओं की तैयारी नहीं कर रहे हैं और आप भारत के नागरिक हैं तो आपका यह दायित्व है कि आप अपने देश के संविधान के मूल कर्तव्यों को पढ़ें, उनका अनुसरण करें और उनका पालन करें। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि हमारे देश के संविधान के मूल कर्तव्य क्या हैं। सबसे पहले मूल कर्तव्यों की संख्या देखें तो मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। जब संविधान बना था तो मूल कर्तव्यों की संख्या दस थी। बाद में संविधान में संशोधन करके ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया है। ठीक है, ये क्वेश्चन इसी साल 2023 के एमपीपीएससी प्रीलिम्स में पूछा गया था कि भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं कि हमारा पहला मूल कर्तव्य क्या है। तो हमारा पहला मूल कर्तव्य है संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। इसमें ध्यान देने योग्य बात यह है कि आपको राष्ट्रगान का आदर करना है, ना कि राष्ट्रगीत का। मतलब आपको जनगण मन का आदर करना है, उसका सम्मान करना है। ठीक है, वंदे मातरम के लिए इसमें नहीं बोला गया है। सेकेंड पॉइंट है, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें और उनका पालन करें। मतलब जिन्होंने भी हमारे देश के राष्ट्रीय आंदोलनों को प्रेरित किया है, उनके आदर्शों को हम हृदय में संजो कर रखें और उनका पालन करें, यह हमारा कर्तव्य है। ठीक है, इसके बाद थर्ड पॉइंट है, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें। फोर्थ है, देश की रक्षा करें और आवाहन किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें। जैसे कि कोविड नाइन्टीन महामारी के समय में प्रधानमंत्री जी के द्वारा आवाहन किया गया, जनता कर्फ्यू लगाया गया, तो इस तरीके के आवाहन किए जाने पर हमें राष्ट्र की सेवा करना है। अब हम देखते हैं पांचवा मूल कर्तव्य।
पांचवा मूल कर्तव्य यह कहता है कि भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करें, जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो, ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध है। ठीक है, मतलब हमें हमारे देश में भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करना है, सभी धर्मों को और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से दूर रहना है। ठीक है, सिक्स्थ है, हमारा छठवां मूल कर्तव्य है कि हमारी सामाजिक संस्कृति और गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका परिरक्षण करें। मतलब जो भी हमारी पुरानी परंपराएं हैं उनका महत्व समझें और उनका परिरक्षण करें। ठीक है, सातवां पॉइंट है प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव हैं, उनकी रक्षा करें, उनका संवर्धन करें और सुधार की भावना का विकास करें। ठीक है, हमारा आठवां मूल कर्तव्य है वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। नौवां है सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। जब भी हमारे देश में कहीं पर भी कुछ होता है तो पब्लिक क्या करती है, सार्वजनिक संपत्ति को ही नुकसान पहुंचाती है। यह बहुत गलत है। हमारा मूल कर्तव्य यह है कि हमें सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना है और हिंसा से हमेशा दूर रहना है। ठीक है, दसवां मूल कर्तव्य है व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करना है, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू सके। ठीक है, इसके बाद लास्ट है ग्यारहवा। तो यह जब हमारे मूल कर्तव्यों को बनाया गया था तो यह ऐड नहीं था, इसे बाद में संविधान संशोधन करके ऐड किया गया है। ठीक है, तो ग्यारहवां मूल कर्तव्य है कि यदि माता पिता या संरक्षक हैं तो छः से चौदह वर्ष तक की आयु वाले अपने यथास्थिति बालक या प्रतिपाल्य के लिए शिक्षा के अवसर प्रदान करें। मतलब कि छः से चौदह वर्ष के व्यक्ति के लिए शिक्षा उपलब्ध कराएं, यह माता पिता या संरक्षक का कर्तव्य है। ठीक है, तो इस तरीके से यह ग्यारह मूल कर्तव्य कंप्लीट होते हैं। आप इन्हें अच्छे से पढ़ें। यदि आप किसी बड़े एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो इन्हें याद कर लें, यह बहुत काम आने वाला है। और यदि आप किसी भी बड़े एग्ज़ाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं और आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो आप अपने इन कर्तव्यों का पालन अपने जीवन में ज़रूर करें। आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इसी तरीके के बहुत ही यूज़फुल वीडियोस चैनल में अवेलेबल रहते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.